नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका let's crack UPSC CSE Hindi के इस प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर ख्याति। आज की जो हमारी क्लास है, आप टाइटल देख के ही पहचान गए होंगे कि कलात्मक अध्ययन मतलब कि कुछ तो ऐसा है जब हम क्रिएटिव तरीके से पूरा आर्ट एंड कल्चर पढ़ने वाले हैं। तो जितना अभी तक हमने पूरा क्लास में पढ़ा है, मतलब डे वन से जब से हमने क्लास शुरू की है आर्ट एंड कल्चर की, तो वहाँ से लेके आ, मतलब कह ले जितने भी टॉपिक्स हमने किया है उनका हम सिलसिलेवार तरीके से आज रिवीजन करने वाले हैं। आ, एक जो विशेष सूचना है वो मैं ये बता दूं कि ये जो क्लास है इसका टोटल पर्पस है आपका रिवीजन करना, राइट। तो this is only for the revision purpose. ये आर्ट एंड कल्चर के अगर आपको और डिटेल में देखना है तो I would suggest कि एक बार आप जाके पूरी प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। इसके पहले कि क्लास की शुरुआत करें, पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। देखिए, ये स्लाइड मेरे बारे में है। यदि Unacademy की बात करें तो प्रत्येक वर्ष तीन में से एक सिलेक्शन Unacademy के प्लेटफॉर्म से होता आया है। ये 50% ऑफ ऑफर अलर्ट है जो लिमिटेड पीरियड के लिए ही है, जिसमें Aarambh बैच एक साल के लिए और Foundation बैच दो वर्षों के लिए है। इसकी शुरुआत हो रही है उनतीस जून से। अभ्यर्थी से अधिकारी तक का सफ़र यानी इंटरव्यू की चुनौती भी यदि आप पार करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट फ्री रिफंड करेगा Unacademy. Mains quality enrichment program है जिसमें सोलह सेक्शन और चार फुल लेंथ टेस्ट दिए जाएंगे और ये अट्ठारह जून से शुरू हो चुका है। upsc मार्गदर्शक प्रोग्राम है, ये Aarambh और Foundation बैच दो हज़ार चौबीस और पच्चीस के लिए है। उनतीस जून से ये भी शुरू हो रहा है, तो यदि आप इनमें एडमिशन लेना चाहें तो आप M K live refer code का यूज़ अवश्य करें। ये लक्ष्य बैच है जिसकी शुरुआत बाईस जून से हो चुकी है। इसमें भी एनरोलमेंट के लिए आप M K live refer code का यूज़ करें। ये कुछ ऑप्शनल बैचेस के बारे में जानकारी, ठीक है, ये भी ऑप्शनल बैचेस के ही बारे में है। इनमें से किसी में भी एडमिशन लेने के लिए आप M K live refer code का यूज़ करिए। और अब हम आज के क्लास की शुरुआत करते हैं। Very good evening all of you. Sugandha, Aarti, Kavita, Shreya, Komal, Anju, Sumit, Lakshmi, Shivani, चलिए वेरी गुड इवनिंग। तो आज की क्लास की शुरुआत हम करते हैं वन बाय वन, एक एक टॉपिक उठाते हैं और सिलसिलेवार तरीके से देखते जाते हैं कि क्या क्या था। आ, आपके जो भी डाउट्स होंगे जो अभी तक आप नहीं पूछ पाए हैं किन्हीं भी कारणों से, टेम्पल आर्किटेक्चर से लेके जो नृत्य संगीत तक के टॉपिक हैं, सारे आप अपने डाउट्स भी रखते जाइएगा वन बाय वन करके। So let's begin. देखिए, हम लोगों ने जो शुरुआत की थी वो मंदिर वास्तुकला के साथ शुरू की थी। अब मंदिर वास्तुकला के साथ शुरू जब हमने किया था तो याद करिएगा जरा पिछली कक्षाओं को, तो हमने देखा था कि एक्चुअली जो कॉन्सेप्ट है मंदिर का, मंदिर को समझें उसके पहले हमें जरा समझना चाहिए कि ये पूजा का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया, उपासना का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया। तो जैसे हिस्ट्री में क्या होता है कि प्री हिस्ट्री है, प्रोटो हिस्ट्री और हिस्ट्री है, यानी लिखित साक्ष्य मिले हैं क्या, तो दूसरा होता है कि नहीं नहीं मिले तो ठीक है। दूसरा क्या है, लिखित साक्ष्य मिले पर हमने उनको पढ़ा नहीं। फिर थर्ड आता है हिस्ट्री, यानी कि लिखित साक्ष्य मिले और हमने उनको पढ़ा भी है।
राइट। तो जब हम पाषाण काल की बात करते हैं तो हमें कोई लिखित एविडेंसेस यानी रिटन एविडेंसेस नहीं मिले हैं, लेकिन जैसे जैसे हम आगे मूव किए हड़प्पा सभ्यता आई, तो हड़प्पा सभ्यता में क्या लिखित एविडेंसेस मिले? हाँ मिले हैं, लेकिन हम उनको पढ़ नहीं पाए हैं। तो हम अनुमान के बेसिस पे या आ, लिखे हुए जो चीज़ें हैं उनको छोड़ के अन्य अवशेषों के माध्यम से ये पता करते हैं कि एक्चुअल में उस समय हिस्ट्री कैसी थी, राइट। तो यदि हड़प्पा समय की बात करें तो क्या उस समय मंदिर थे? तो मंदिर तो नहीं था। तो क्या ये लोग आस्था रखते थे? तो हमने देखा था कि दरअसल जब हड़प्पा सभ्यता थी तो लोग प्रतीकों की पूजा किया करते थे, जैसे लिंग पूजा, ठीक है, लिंग पूजा करते थे। विशाल स्नानागार था, इसका मतलब ये हुआ कि जैसे अभी कुंभ वगैरह में डुबकी लगाते हैं वैसा कुछ कॉन्सेप्ट, ठीक है। इसके अलावा मातृदेवी की पूजा, यानी कि ये सारी चीज़ें बता रही है कि पहले जो है लोग प्रतीकों की पूजा किया करते थे। जैसे जैसे हम आगे बढ़े और वैदिक सभ्यता में आए तो वैदिक सभ्यता को जानने के स्रोत क्या थे? चार वेद। और इन्हीं आधार पे हमने इनको दो भागों में बांटा। एक को हमने कहा भाई ये तो ऋग्वैदिक सभ्यता है और एक को कहा उत्तर वैदिक सभ्यता है। ऋग्वैदिक मतलब जो ऋग्वेद पे आधारित है और उत्तर वैदिक मतलब बाकी के जो बचे तीन वेद हैं उन पर आधारित सभ्यता है। तो जब हमने इनका अध्ययन किया तो हमने देखा कि प्रतीक नहीं, अब प्रकृति की पूजा होने लगी थी। और इन प्रकृति में हमने देखा था सूर्य पूजा, गायत्री मंत्र, सावित्री, ठीक है, इन सब की पूजा हो रही थी। बाद में इन्हीं दोनों का अमलगमेशन हुआ और वैदिक सभ्यता से ही हमें ये समझ में आने लगा कि भाई लोगों की आस्था बढ़ने लग गई, ठीक है। और जब उस आस्था को एक रूप देना था, एक रूप देना था, तो यहीं से पहले दो चीज़ें सामने आई कि भाई हमें अगर आस्था रखनी है तो किसके प्रति आस्था रखें। तो यहीं से इमरजेंस होगा ईश्वर का, कि ईश्वर, ईश्वर के प्रति आस्था रखो। फिर क्वेश्चन आएगा कि फिर ईश्वर कौन है? तो कहा गया कि वो जो बिना हाथ के खाता है, बिना पैरों के चलता है, बिना आंखों के देखता है, यानी आनंद रहित सकल रस भोगी, तो यानी वो ईश्वर है। फिर हमने कहा अच्छा ये ईश्वर है, तो इसका मतलब यहाँ पे इमरजेंस हो रहा है किसका? धीरे धीरे इमरजेंस हुआ भक्ति का। और जब कहा गया भक्ति किसके प्रति, तो हमने कहा ईश्वर के प्रति। तो ईश्वर कौन है? तो यहीं से कॉन्सेप्ट आया कि ईश्वर भाई यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट हैं, एक को हम कहते हैं निर्गुण, निर्गुण यानी जिसका कोई आकार नहीं है, निराकार ब्रह्म, और एक हुआ निराकार, और एक हो गया आपका सगुण। सगुण मतलब यानी ईश्वर कौन है? हमारे जैसा दिखने वाला। तो अब यहाँ से भारत में शुरुआत होगा कि अगर हमारे जैसे दिखने वाला कोई है जो ईश्वर है तो वो सगुण है। तो उस सगुण ईश्वर के रहने की जगह क्या होगी? तो उसी सगुण ईश्वर के रहने की जगह ही क्या हो जाएगी आपकी मंदिर, ठीक है। वही सगुण ईश्वर के रहने की जगह ही मंदिर हो गई और भारत में मंदिरों की शुरुआत हुई, राइट। अब अभी मंदिर बनते तब तक हम 600 ईसा पूर्व, 600 ईसा पूर्व यानी जब आपका महाजनपद का काल था। अब महाजनपद का काल क्योंकि वैदिक सभ्यता में बहुत सारी क्लिष्टता आ गई थी, इसीलिए महाजनपद के काल में बहुत सारे और धर्मों का उदय हो गया, जैसे बौद्ध, जैन, आजीवक, चारवाक, और इसी समय पे जो बौद्ध धर्म है वो सबसे तगड़े तरीके से उभरता है। इसलिए जो मौर्य साम्राज्य है वो मंदिरों के लिए नहीं बल्कि स्तूपों के लिए, चैत्यों के लिए और विहारों के लिए जाना गया। ठीक, तो यहाँ पे मौर्य साम्राज्य में चैत्य विहार बने, मौर्योत्तर में भी बुद्ध की चीजें हुई, लेकिन जब गुप्त आया तब ये मंदिर बनना शुरू हो गए। अब जब मंदिर बनेंगे तो यहाँ पे दो चीज़ें प्रोमिनेंट होती हैं। एक कि आप आ, कैसे पता करेंगे कि सामने वाला ईश्वर है, यानी एक आपको निर्धारित करना होगा ना कि अच्छा ये विष्णु है तो कहीं भी मैं विष्णु की मूर्ति देखूं, यानी जो जो जिनकी चार भुजाएं होंगी, जिन्होंने हाथ में शंख लिया होगा और पद्म लिया होगा, चक्र लिया होगा, वही विष्णु होंगे। फिर मैंने कहा शिव की अगर मुझे पूजा करनी होगी तो एक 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 विन्यास बना दिया गया कि जिसके सर पे जटाएं होंगी और गंगा निकल रही होंगी और आ, क्या कहते हैं छाल और भस्म लपेटे होंगे, वही शिव होंगे। और इसके साथ साथ दूसरी बात कि किस रीजन में आप म, मतलब मंदिर बना रहे हैं, यानी भौगोलिक विशेषता प्रोमिनेंट हो गई। तो दो चीज़ें, एक किसकी पूजा करनी है और एक कहाँ करनी है। और उसी आधार पर हम भारत में मंदिरों की शैली और डेवलप करने लग गए कि कौन सा भूगोल है और वहाँ पे कौन कौन सी शैली है, जिसमें हमने देखा था कि मंदिर विकास में जब मंदिर बने तो भारत में तीन शैलियाँ डेवलप हुई, नागर शैली, द्रविड़ शैली और आपकी बेसर शैली। नागर शैली कौन सी? जो उत्तर भारत में बनी। द्रविड़ शैली कौन सी? जो दक्षिण भारत में बनी। और आपका जो बेसर शैली यानी जो इन दोनों के इन दोनों के ही अमलगमेशन से बनी, जो दोनों के मिश्रण से बनी, उसी को हमने कहा था ये कौन सी शैली है? बेसर शैली। अब जरा एक एक करके हम रिवीजन करते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर, यहाँ तक कोई समस्या है? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम एक एक चीज का उठा के रिवाइज शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं नागर शैली की। सबसे पहले नागर शैली की, ये जो सामने आप पिक्चर देख रहे हैं ये नागर शैली का एक रफ डायग्राम है। पहले मैं आपको बना के दिखा देती हूँ, फिर इससे सिखा बताते हैं तो ज़्यादा आपको समझ में आएगा। जब हम नागर शैली की बात करते हैं, नागर मंदिरों की बात करते हैं, तो याद रखिएगा नागर मंदिर हमेशा एक प्लेटफॉर्म पे बनते हैं। पहले एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए और वहीं से जो है नागर मंदिर बनेंगे, यानी एक ऊंचा अधिष्ठान होना चाहिए और इस ऊंचे अधिष्ठान को हम जागति कहते हैं। यहाँ पे बनेगा। जब मंदिर बनता है तो सबसे पहले बनता है गर्भगृह। गर्भगृह, गर्भगृह मतलब गर्भ मतलब जब माँ के बच्चे, बच्चा जो है माँ के गर्भ में रहता है, यानी जहाँ से सृजन की पॉसिबिलिटी संभव होती है।
यानी गर्भगृह ये वो जगह है जहाँ पे शिशु अपने इस विकास तक पहुंच जाता है जिसके बाद उसको अपना विकास खुद ही करना पड़ेगा। ठीक, मतलब ऑप्टिमम लेवल का जो डेवलपमेंट है वो गर्भ में ही, माँ के गर्भ में हो जाता है ना, हाथ पैर दिमाग सब बन जाते हैं। तो गर्भगृह मतलब जहाँ से सृजन शुरू हो, जहाँ से आपका जो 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 कहते हैं ना सृजन शुरू हो गया, जहाँ से आपका अब जो है जीव आगे बढ़ेगा। तो गर्भगृह में बैठा हुआ देवता दो चीजें सिंबलाइज कर रहा है, एक तो उत्पत्ति और दूसरा अभी बताते हैं कि सामंती प्रथा। सामंती प्रथा और जो है आपकी उत्पत्ति, दो चीजें गर्भगृह शो करता है। ठीक, इसका मतलब जो गर्भगृह में बैठा है उसकी सत्ता आपको सबसे ऊंची दिखानी होगी। ठीक, तो इसीलिए गर्भगृह के ऊपर बनने वाली संरचना को ऊंचा बनाया जाता है और इसी संरचना को हम शिखर कहते हैं। ठीक है, इस संरचना को शिखर कहा जाता है। ये हो जाता है आपका शिखर। शिखर के बाद बनता है आपका आमलक, आमलक के बाद बनता है कलश और कलश के बाद बनता है आपका ध्वज। ध्वज। अब इस गर्भगृह के ठीक सामने होता है महामंडप, महामंडप, अर्धमंडप और नृत्य मंडप। ये जो नागर मंदिर हैं इनके चारों तरफ चार चार जो है छोटे मंदिर भी बनाए जाते हैं, छोटे छोटे मंदिर, एक ये हो गया, दो, तीन और चार। तो क्योंकि चार मंदिर और एक बीच का नागर मंदिर, तो इसीलिए इस मंदिर शैली को हम कहते हैं आपका पंचायतन। पंचायतन नागर नागर शैली की जो मंदिर है पंचायतन भी कहे जाते हैं। अब जरा समझिएगा कि इसमें क्या सिंबलाइज करते हैं, क्योंकि जो गर्भगृह में बैठा हुआ देवता है वो मुख्य देवता है और जो चार छोटे छोटे मंदिर बने उसमें भी बैठा हुआ देवता भी देवता ही है। यहाँ पे ये बताया जाता था सामंती प्रथा को कि जब हम सामंत को कर देते हैं, जैसे उस समय की जो व्यवस्था थी सामंती व्यवस्था थी, आप समझ रहे होंगे गुप्तों के बहुत सारे सामंत हुआ करते थे, तो यहाँ पे ये सिंबलाइज किया जाता था कि जैसे मंदिर में हम छोटे छोटे जो भी साथ के मंदिर होते हैं वहाँ पे भी फूल और प्रसाद चढ़ाते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी वाली माला होती है, जो सबसे हमारा अच्छा वाला प्रसाद होता है, वो हमेशा मुख्य देवता को चढ़ाते हैं। सेम वे आपको सामंतों को तो कर देना है, लेकिन अल्टीमेटली आपकी निष्ठा राजा के प्रति बनी रहनी चाहिए। इस कंडीशन में जो मंदिर हैं ना केवल वो धार्मिक सिग्निफिकेंस के हैं, बल्कि जो राजनीतिक परिदृश्य से भी देखें तो उस समय की राजनीति को भी मंदिरों ने भली भांति समझा है और भली भांति समझाया है कि देखो शिखर सबसे ऊंचा, इसका मतलब इतनी दूर तक राजा की सत्ता, चारों तरफ छोटे छोटे मंदिर, इसका मतलब सामंत कितने भी बलशाली हो जाएं पर सबसे मुख्य आपका हमेशा राजा ही होगा, राइट। तो ये था आपका नागर मंदिर जो उत्तर भारत में बना और इसके बेसिक बेसिक कंपोनेंट्स ये हैं। यहाँ तक आपको समझ में आया? टेलीग्राम पे पीडीएफ, हाँ पीडीएफ तो सारी दे दी है, एक बार मैं चेक कर लूँगी कि कौन सी पीडीएफ है। बाकी जो लेक्चर की पीडीएफ है वो आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन के में दी हुई होती है, ठीक।
नहीं, क्लास नहीं कराया आज, मैं सिर्फ रिवीजन करा रही थी कि खास खास चीज़ें एक बार आपको समराइज वे में जल्दी से रिवाइज करा दिया जाए ताकि आप भूले नहीं। देखिए इसमें ये नागर मंदिर में अगर समझे तो देखो, ये देखो, ये सबसे ऊपर क्या है आपका, ये देखिए ये शिखर है। शिखर के बाद ये जो मंदिर है ये ऊंचाई पे बना है, इसीलिए इसको हम जागती कहते हैं, जागती कहते हैं। ये जो है इसके साथ ये हो गया आपका गर्भगृह, क्योंकि इसके ऊपर शिखर बना है। महामंडप, देखिए महामंडप, इधर हो गया आपका अर्धमंडप, अर्धमंडप, ठीक। और ये चारों तरफ से मंदिर घिरा हुआ है, हालांकि इसमें पंचायतन का फोटो मुझे मिला नहीं। अब अगर नागर मंदिरों की बात करें तो इसकी कुछ उपशैलियां हैं, मतलब अलग अलग जगह पे ये इस, इस मंदिर में मतलब बेसिक प्लान तो यही रहेगा। जब अगर आपसे मेंस में आंसर लिखने को आएगा तो आप बेसिक प्लान यही लिखेंगे कि नागर मंदिर इसमें शिखर होता है, आमलक होता है, कलश होता है, ये सारा कुछ। लेकिन आ, ये जो है आपको जो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं वो देखनी होंगी कि नागर मंदिर को हम तीन उपशैलियों में डिवाइड करते हैं। एक होती है आपकी उड़ीसा शैली, उड़ीसा शैली उड़ीसा के मंदिर। अब उड़ीसा के जो मंदिर हैं इसको हम कलिंग शैली भी कहते हैं, उड़ीसा शैली या कलिंग शैली। इसके बाद आता है खजुराहो के मंदिर और सोलंकी के मंदिर। यहाँ पे जो अगर कुछ विशेषताओं की बात अगर हम समझें तो उड़ीसा का मंदिर जैसे जहाँ पे कोणार्क मंदिर और जगन्नाथ टेम्पल, यहाँ से हमारे सवाल आ सकते हैं। तो कोणार्क मंदिर में याद रखिएगा उसको ब्लैक पगोडा कहते हैं, ब्लैक पगोडा कहते हैं। और ये रथ की तरह बना हुआ है कोणार्क का मंदिर। हमने आपको क्लासेस में फोटो भी दिखाई थी, आपको याद हो तो, जिसमें इसमें ये दिखाया गया कि उसमें पूरे सात पहिए बने हुए हैं, घोड़े बने हुए हैं, राइट। तो 24 घोड़े 24 घंटों को दिखा रहे हैं, सात जो उसके सॉरी सात घोड़े जो है वो सात दिनों को दिखा रहे हैं और 24 पहिए जो है 24 घंटों को दिखा रहे हैं। और वह कोणार्क का मंदिर सूर्य का मंदिर है, राइट। फिर मंदिर की चार दीवारी पे अगर हम देखें तो कामोत्तेजक मूर्तियां बनी हैं, यानी सेंशुअस इमेजेस बने हैं। अब ये सेंशुअस इमेजेस क्या दिखाते हैं कि बाहर में जो कामोत्तेजक या सेंशुअस इमेजेस ये दिखाते हैं कि जब आप मंदिर के बाहर हैं तो आपके मन में काम, क्रोध, मद, लोभ, किसी भी तरीके का विकार है वो मंदिर के बाहर है। लेकिन एक बार जब आप मंदिर में प्रवेश करते हैं तो क्या होगा, भक्ति का इमरजेंस होगा, यानी ईश्वर के प्रति इच्छा रहित पूर्ण समर्पण होगा। इसीलिए जो है मंदिर के बाहर इस तरह की मूर्तियां बनाई गई हैं। मेरे ख्याल में आपको नागर मंदिर याद भी आ रहा होगा और आप समझ भी रहे होंगे। यस और नो, यहाँ तक समझ में आया? टेलीग्राम जो चैनल है वो अभी मुझे अलॉट नहीं हुआ है, तो अभी आप जो Unacademy का ऑफिशियल चैनल है आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा जी। और कोई चीज़ यहाँ तक कोई समस्या तो नहीं है? चलिए अब इसके बाद आते हैं हम जो मंदिर निर्माण की अगली शैली थी वो थी द्रविड़ शैली।
अब द्रविड़ शैली पे आते हैं। ये द्रविड़ शैली का मंदिर है। अब द्रविड़ शैली में भी कुल मिला के तो बात वही है कि भाई ठीक है, मंदिर है, पूजा होगी, आस्था होगी, लेकिन जैसे हमारा नागर शैली में हमने कहा उड़ीसा मंदिर, खजुराहो मंदिर और आपका सोलंकी डायनेस्टी। अगर इसी तरीके से हम द्रविड़ मंदिरों की बात करें तो साउथ इंडिया में डेवलप हुए हैं। तो साउथ इंडिया में जो एक्चुअली मंदिर डेवलप हुए थे, यानी दक्षिण भारत में जो भी मंदिर डेवलप हुए थे, उनमें खास बात ये थी कि ये राजवंश के हिसाब से, डायनेस्टी के हिसाब से बांटे जाते हैं। मतलब जैसे जैसे राजवंश आते गए उन्होंने मंदिरों में कुछ कुछ काम किया और इसके हिसाब से हम मंदिर को कहते हैं द्रविड़ मंदिर, यानी दक्षिण भारत के मंदिर। यानी ये देखिए विंध्य के ऊपर और विंध्य के नीचे, ठीक है। तो इधर हो गया नागर, ये हो गया आपका नागर, ये हो गया द्रविड़ और बीच में है बेसर। तो जो द्रविड़ मंदिर है इनको हम कहते हैं पल्लव, चोल, विजयनगर, नायक। यानी जैसे जैसे वंश आते गए वैसे वैसे उन वंशों ने मंदिरों में पहले कैसे कैसे डेवलपमेंट किया। लेकिन पहले हम समझते हैं द्रविड़ मंदिर होते क्या हैं, द्रविड़ मंदिर काम कैसे करते हैं या क्या कैसे बनाए गए। तो जब हम द्रविड़ मंदिरों की बात करते हैं तो द्रविड़ मंदिर हमेशा हमेशा जमीन से बनाए जाते हैं। जैसे अभी देखा तो उत्तर भारत के मंदिर पहले प्लेटफॉर्म बनाते हैं, ये पूरा सतह से जमीन से ही बनाए जाते हैं। द्रविड़ मंदिरों की खास बात यह होती है कि ये जो शिखर होते हैं ये सीढ़ी की तरह होते हैं और इसीलिए इनको हम विमान कहते हैं। द्रविड़ मंदिरों में इनको विमान कहा जाता है। यहाँ पे कलश की जगह जो स्ट्रक्चर बना होता है इसको हम स्तूपिका कहते हैं। ठीक, ये हो गया पिरामिड वाला शिखर, यहाँ पे इसको इसको विमान कहेंगे। ये हो गया स्तूपिका और ये हो जाएगा आपका ध्वज का जो स्ट्रक्चर है वो, ये बिल्कुल जमीन से बनेंगे। ठीक, द्रविड़ मंदिरों की दूसरी सबसे खास बात क्या है कि मंदिर प्रांगण के अंदर तालाब का होना जरूरी होता है। अब सोचने वाली बात है तालाब का मतलब क्यों क्यों तालाब बनाना, तो अभी आप देखते होंगे बहुत सारे गुरुद्वारे में मंदिरों में तालाब बनाए जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि जब आप आएँ तो नहा लें, वो तो एक, एक आउटर चीज़ है। तालाब ये सिंबलाइज करता है कि जैसे नागर मंदिरों में बाहर कामोत्तेजक मूर्तियां बनी है ना, वैसे ही द्रविड़ मंदिरों में बाहर बना हुआ तालाब ये सिंबलाइज करता है कि जब उस पवित्र तालाब में या उस पवित्र जल में आप नहा लेंगे तो आपके मन के जो भी विकार वगैरह हैं वो खत्म हो जाएंगे, वो नष्ट हो जाएंगे, राइट। इसीलिए मंदिर में तालाब बनाए जाते हैं। दूसरा, अगर हम द्रविड़ मंदिरों की खास बात देखें तो द्रविड़ मंदिरों में हमेशा वाहन बनाया जाता है। वाहन मतलब जिससे बैठ के जो है जो देवता है वो चलता है। जैसे अगर मान लो शंकर का मंदिर है तो वहाँ नंदी होंगे, अगर विष्णु का मंदिर हो तो वहाँ पे गरुड़ होगा। इसका मतलब यहाँ पे ये भी सिंबलाइज हो रहा है कि जो आपका राजा है वो बहुत एक्टिव बैठा हुआ है, बिल्कुल उस गर्भगृह के ठीक सामने वाहन बैठा हुआ है। इसका मतलब ये हुआ कि यदि कोई राजा की टेरिटरी में एंट्री करेगा तो उस कंडीशन में राजा अपने वाहन पे बैठ के तुरंत जो है जा सकता है। इसलिए द्रविड़ मंदिरों के बाहर वाहन बनाए गए। हम लोगों ने जब आपने एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ा होगा तो देखा भी होगा कि चोल, पल्लव, चेर, इन लोगों ने लगातार अपने साम्राज्य के विस्तार पे काम किया था। इसीलिए जो द्रविड़ मंदिर है उसमें खास बात ये रही कि वहाँ पे वाहन भी बने। ठीक, तो अब देखिए कुछ और चीज़ें जो आ, फिगर देख के आप समझ पाएँ।
देखिए ये है गर्भगृह का दरवाजा और गर्भगृह के ठीक सामने बैठा है आपका वाहन, ठीक। इसके अलावा यहाँ पे तालाब का भी स्ट्रक्चर होता है। अब अगर हम नागर मंदिर की बात करते हैं तो नागर मंदिरों में देखा हो, अभी हमने आपको दिखाया कि वहाँ पे गेट का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, बना भी सकते हैं नहीं भी बना सकते हैं। लेकिन जब हम द्रविड़ मंदिरों की बात करते हैं तो वहाँ पे जो मंदिर है वो चलते फिरते शहर कहे जाते हैं। वैसा क्यों चलते फिरते शहर क्यों कहे जाते हैं? देखिए क्या होता था कि जब दक्षिण भारत में लोग पहले जब मतलब तीर्थ यात्रा के लिए जाया करते थे तो लोग अपनी ज़मीनें, पैसा वैसा सब मंदिरों को दान दे के जाते थे। ऐसे में जो मंदिर है उनके पास बहुत सारे पैसे हो गए, ठीक। तो उसी मंदिर प्रांगण के अंदर, मतलब जो द्रविड़ मंदिर होता है वो हमेशा चार दीवारी के अंदर बने होते हैं। जैसे आप ये मंदिर देखिए, पूरा एकदम मंदिर के अंदर ही सब कुछ बना होगा, चार दीवारी के अंदर ये मंदिर बना होगा और उस मंदिर में तालाब होगा, वाहन होगा, ठीक। तो इसीलिए इनको हम चलता, मेला वाला भी लगता था, इसलिए इसको चलता फिरता शहर कहते हैं। दूसरी खास बात ये रहती है कि जो मंदिर के ऊपर ये बनता है विमान, पिरामिड की तरह, और पिरामिड से मिलता जुलता ही यहाँ पे एक गोपुरम बनाया जाता है जिसको हम मंदिर का एंट्रेंस कहते हैं, जहाँ से होके आपको मंदिर में जाना है, ठीक है। तो गोपुरम मतलब मंदिर में घुसने वाला प्रवेश द्वार, इसे गोपुरम कहेंगे। अब देखिए जैसे हमने वहां पे देखा खजुराहो मंदिर, उड़ीसा का मंदिर और सोलंकी मंदिर, वैसे अगर द्रविड़ मंदिरों की बात करें तो पल्लव, चोल, विजयनगर और नायक के क्रम में देखा जाता है। पल्लव लोगों ने क्या किया कि इन लोगों ने जो मंदिर बनाया उन्होंने सिंपली एक एक पत्थर को काटा और मंदिर बना दिया। तो ऐसे बनने वाले मंदिर, उसमें शिखर, विमान, इसका कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था। इसीलिए जो पल्लव मंदिर आपने देखा होगा, एग्जाम्पल सुना होगा रथ मंदिर का, है ना, महाबलीपुरम में रथ मंदिर है, ठीक। तो जिसमें एक्चुअली कुल सात रथ हैं और पांच पांडवों के रथ है, एक गणेश रथ है और एक वलय रथ है। तो सप्तकुड़ी रथ इनको कहते हैं। जो सबसे बड़ा रथ है वो युधिष्ठिर का है और जो सबसे छोटा रथ है वो द्रौपदी का है। जो ये भी प्रदर्शित करता है कि समाज पितृसत्तात्मक है। पितृसत्तात्मक है इसलिए जो पिता है उसका जो सबसे बड़ा है और जो माता है उसकी सबसे छोटा रथ है। फिर इसके बाद द्रविड़ मंदिरों में जब पल्लव के बाद चोल आए तो चोलों ने क्या किया, बहुत सारे मंदिर में गोपुरम बनवाने शुरू किए। इसके अलावा चोलों ने क्या किया कि इस पे कढ़ाई करना, जैसे कढ़ाई इन द सेंस नक्काशी करना शुरू किया। आप देखिए पूरे गोपुरम पे ऊपर से लेकर नीचे तक तराशा गया है। इसीलिए यूपीएससी ने सवाल भी पूछा था कि चोलों ने जौहरियों की तरह काम किया। तो जैसे जौहरी होता है ना कि छोटे छोटे सोने के आभूषण में भी कितनी सारी नक्काशी, कितनी सारी कलाकारी करता है, वैसे ही आप देखिए मंदिर में नक्काशी की। ये हो गया पल्लव। फिर आए चोल। चल चोल के बाद जब विजयनगर वाले आए तो विजयनगर शासकों ने क्या किया, नाम सुनोगे कृष्णदेव राय, इन लोगों ने क्या किया कि मंदिर में कुछ और स्ट्रक्चर बनवाने शुरू किए, जैसे कल्याण मंडप। कल्याण मंडप मतलब जहाँ देवी देवता की शादी होगी, ठीक है। महानवमी डब्बा जहाँ पे ये लोग त्यौहार मनाएंगे। इसके अलावा एक एक कॉन्सेप्ट लेके आए जिसको कहते हैं कुदरे गुम्बे, कुदरे गुम्बे या हॉर्स डॉल्स। इसका मतलब क्या होता है कि जो पिलर होंगे मंदिर के, खंबे होंगे, उनको जानवरों के जैसा यानी हाथी के जैसा, घोड़े के जैसा शेप दे देना। फिर आते हैं नायक। नायकों ने क्या किया कि एक से ज़्यादा गोपुरम बनाए, कई सारे गोपुरम बनाए, एक मतलब मंदिर में घुसने के लिए बहुत सारे गेट बनाए। तो दो आपने समझ में आया, एक हो गया नागर जो उत्तर भारत का मंदिर है, एक हो गया द्रविड़ जो दक्षिण भारत का मंदिर है। क्या ये समझ में आया? यस और नो? चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आया इसके बाद बेसर मंदिर। बेसर मंदिर की खास बात क्या थी कि जहां पे नागर मंदिर और द्रविड़ मंदिर दोनों का अमलगमेशन हो गया, तो इसमें गर्भगृह रहा, इसमें गर्भगृह रहा नागर मंदिर के जैसा, गर्भगृह नागर मंदिर जैसा, और जो शिखर या विमान है ये हो गया बेसर शैली के जैसा। ठीक, बाकी सारी जो विशेषता है वो सेम ही है। गोपुरम हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, क्योंकि बेसर मंदिर है। यहाँ पे जैसे अलग अलग लोग आए, पल्लव, राष्ट्रकूट, होयसल और आ, मतलब पल्ल चालुक्य, राष्ट्रकूट और होयसल में इसको हम डिवाइड करते हैं। यदि अगर होयसल की बात करें तो जैसे ये जो बेस होता है इसको इन्होंने स्ट्रक्चर दे दिया, स्टीलिएट प्लान बना दिया। स्टीलिएट मतलब तारे की तरह संरचना, मतलब ये जो बेस है वो इस तरीके का होगा, उसके ऊपर इन्होंने मंदिर बनाया, जैसे ये है, ठीक है। ये अगर मान लीजिए कि हम चालुक्य की बात करें तो आपको क्लास में याद आ रहा होगा जहाँ पे हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि इन लोगों ने क्या किया था, जहाँ पे वर्ग और वृत्त एक साथ बने हों, जैसे जो स्ट्रक्चर उसका वर्ग वृत्त होगा, वर्ग भी होगा वृत्त भी होगा, बाकी सारे जो स्ट्रक्चर्स हैं वो सेम है। अब जरा एक टेबल में हम देखें कि इन दोनों में क्या क्या अंतर है। एक तरफ देखिए नागर है, एक तरफ द्रविड़ है। क्लास के बाद ये पीपीटी हम आपको अवेलेबल करा देंगे आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन के नीचे, ताकि कि जब आपको रिवाइज करना हो तो आप जल्दी जल्दी, जैसे एग्जाम के पहले क्या होगा ना, आप देखेंगे जब आप यूपीएससी का प्री देने जाएंगे तो ऐसा होता है लास्ट मोमेंट तक बिल्कुल हमारे पास समय नहीं होता कि हम जो है बैठ के सारे यार चीज़ रिवाइज कर सकें। उस समय जो हमारी कंसोलिडेटेड नोट्स होती है वही काम आती है, मतलब नोट्स पढ़ने के बाद भी आपको एक शॉर्ट नोट्स बनानी होती है, तो वहाँ पे ये नोट्स आपके लिए बहुत हैंडी हो जाएगी, जहाँ से आप जल्दी जल्दी से स्टैटिक रिवाइज कर लें। ठीक, ना केवल यूपीएससी में बल्कि जो भी एपीएससी का एग्जाम होने वाला है, मेरे ख्याल में दो तारीख को ही है, वहाँ पे भी जो कल्चर का जो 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 भी चीज़ें पूछेंगे तो स्टैटिक पोर्शन के लिए आप जल्दी जल्दी में यहाँ से रिवाइज कर लीजिएगा। ठीक है, अभी देखिए इसमें एक तरफ नागर, एक तरफ द्रविड़। नागर मंदिर में जो शिखर, इसको रेखीय शिखर कहते हैं। वहीं अगर द्रविड़ मंदिरों की बात करें तो इसको पिरामिडाकार कहते हैं, क्योंकि इसको शिखर कहते हैं और तो यहाँ पे इसको विमान कहते हैं। ये ऊंचे चबूतरे पे बनाया जाता है जिसको जागती कहते हैं, और ये बिल्कुल धरातल धरातल से बनता है। यहाँ मंदिर के पास पंचायतन होता है, पंचायतन मतलब बीच में मंदिर और चारों तरफ सहायक मंदिर। और यहाँ पे मंदिर के बाहर गोपुरम होता है जिसको हम एंट्रेंस गेट कहते हैं। यहाँ पे क्या होगा, उरु श्रृंग शिखर बनाया जाता है। उरु श्रृंग शिखर का मतलब क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कि कोई मंदिर है, सपोज करो ये कोई मंदिर है नागर शैली में, उसी में देखिए छोटे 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 सब शिखर के में ही कई सारे और शिखर निकाले जाते हैं, इसको उरुश्रृंगी शिखर कहते हैं। वहीं हम द्रविड़ मंदिरों की बात करें तो मंदिर के अंदर तालाब होगा और देवता का वाहन होगा। ठीक, तो ये बेसिक जो है जानकारी है नागर और द्रविड़ मंदिरों के बारे में। क्या आपको समझ में आया? यस और नो? ठीक है, अब जरा आगे बढ़ते हैं। देखिए मंदिर स्ट्रक्चर के बाद हम लोगों ने स्तूप के बारे में पढ़ा था, तो जरा रिकॉल करते हैं पीछे से कि देखो जब हम स्तूप के बारे में पढ़े थे तो हमने क्या देखा था कि सबसे पहले लोगों ने आस्था, आस्था की बात की, किसके प्रति आस्था, तो प्रतीकों के प्रति आस्था। फिर इसके बाद किसकी प्रकृति की पूजा होने लगी, तो कौन सी प्रकृति, यानी जो भी चीज़ें हमारे सराउंडिंग में थी, जैसे पानी बरसा तो इंद्र की पूजा, सूर्य दिखा तो सूर्य की पूजा, राइट, तो इस तरह से पूजा हो रही थी। बाद में हमने देखा कि वैदिक सभ्यता में लोग बलि वगैरह देने लगे। अब बलि देने लगे तो क्या हुआ कि जब धीरे धीरे जब बलि हुई तो लोगों का वैदिक धर्म के प्रति से विश्वास उठ गया और उस कंडीशन में 600 बीसी में जो कई नए धर्मों का उदय होता है, जिसमें बौद्ध धर्म, जैन धर्म और आपके आजीवक, चार्वाक, इस तरह से बहुत अलग-अलग संप्रदायों का जो है जन्म होता है। इसमें जो बौद्ध धर्म होता है उसमें उसकी, उसको लेकर के क्या होता है, बहुत सारे लोग उसको एक्सेप्ट करने लगते हैं। ठीक, यानी बुद्ध भी एक जो महात्मा बुद्ध थे उन्होंने जो भी अपनी शिक्षाएं दी उसको एक्सेप्ट करने लग गए। तो अब बौद्ध धर्म में लोगों को पूजा भी करनी थी, तो पूजा करने के लिए एक जगह भी तो चाहिए जहाँ पे वो पूजा कर सके। ऐसे में बुद्ध से जुड़ी हुई चीज़ों को एक जगह पे कंसोलिडेट करने के लिए, यानी आस्था की एक जगह देने के लिए तीन तरह की चीज़ों, चीज़ें हैं वो उनका निर्माण हुआ है। एक है स्तूप, दूसरा है चैत्य, तीसरा है विहार। हमारे यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से जो स्तूप में सांची का स्तूप, भरहुत का स्तूप और अमरावती का स्तूप इंपॉर्टेंट होता है। इसके पहले कि हम इन तीनों स्तूपों पे जाएं, पहले हम बेसिक देख लेते हैं कि स्तूप दरअसल होता क्या है। ठीक, अब स्तूप का मतलब होता है ढेर। स्तूप का मतलब होता है ढेर लगा देना। ढेर मतलब जैसे सपोज करो यहाँ पे बहुत सारे कपड़े का ढेर लगा है, उठा के बस ऐसे, मतलब कहते हैं ना जो घर पे कहते हैं कि गुलिया देते हैं, इकट्ठा कर देते हैं, तो वही करना था। तो स्तूप में क्या हुआ, स्तूप मतलब का जो सीधा मतलब था यानी किसी चीज़ का ढेर लगा देना। और जो शब्द है स्तूप, अगर शब्द स्तूप की बात करें तो ऋग्वेद, जब भारत में ऋग्वैदिक कल्चर था तो लोग क्या क्रिया करते थे, हवन करते थे, हवन में बलि देते थे, मतलब जो अग्नि में बलि देते थे। तो अग्नि कहीं ना कहीं मानी जाती है कि भाई ये देवताओं की संदेशवाहक है। जैसे हमारे आपका संदेशवाहक अभी यूट्यूब है, व्हाट्सएप है, राइट, जिसके थ्रू मैसेजेस भेजते हैं। तो ये लोग जो देवताओं को भेजते थे वो अग्नि के माध्यम से भेजते थे। तो जैसे अग्नि में बलि डाली जाती थी तो अग्नि की जो लपटें हैं यानी वितान निकलते थे और उन वितानों को दरअसल स्तूप कहा जाता था। बाद में जो स्तूप को इतना प्रिविलेंट किया तो वो था आपका बौद्ध धर्म। अब बौद्ध धर्म में स्तूप बनवाए किसने? तो खास बात यह है कि जब बौद्ध धर्म फ्लरिश होने लगा तो आप देखिए कि धर्म से कहीं ना कहीं जो आस्थाएं होती हैं वो सबसे ज़्यादा जुड़ती हैं ना, क्योंकि हम हम सबके दिमाग में जो बात चलती है वो ये कि मान लो कि मेरा सब कुछ भी चला जाए तब भी मन में एक उम्मीद रहती है कि एक दिन भगवान सब ठीक कर देंगे, राइट। तो कहीं ना कहीं धर्म से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए होते हैं। ऐसे में अगर राजा को अपनी एक तरीके से सत्ता बनानी है, राजा को लोगों को ये विश्वास दिलाना है कि भाई मैं तुमसे बहुत जुड़ा हुआ हूँ, तो कहीं ना कहीं राजाओं ने उन धर्मों का सहारा लिया या उन धर्मों में निवेश किया जहाँ पे पब्लिक जो एक्सेप्टेंस थी वो ज़्यादा थी। अब क्योंकि उस समय जो आपका बौद्ध धर्म है वो बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा था, इसीलिए मौर्य काल की बात करें या मौर्योत्तर काल की बात करें, इन लोगों ने जो है आपके स्तूप पे या बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई चीज़ों पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया। इसमें भी जब स्तूप कल्चर शुरू हुआ तो कहा जाता है कि क्योंकि जो मौर्य साम्राज्य में चंद्रगुप्त मौर्य थे वो जैन धर्म के फॉलोवर थे, बिंदुसार आजीवक धर्म के, और वहीं जो आपके चंद्रगुप्त मौर्य हैं वो बौद्ध जो है सॉरी अशोक हैं, अशोक कहीं ना कहीं बौद्ध धर्म का उपासक बना। तो अशोक ने शुरू किया स्तूप बनाना, तो कुल उसने आठ से नौ जगह पे वो ढेर लगवा दिया, इकट्ठा कर दिया, मिट्टी का ढेरा लगा दिया। जब पर जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ा तो नए नए लोग आए। मौर्योत्तर काल में क्या हुआ, अगर आपको एंशिएंट हिस्ट्री याद आ रही होगी तो एंशिएंट हिस्ट्री में क्या हुआ था कि जैसे मौर्य काल टूटा, मौर्य काल टूटा तो यहाँ से पल्लव चोल सॉरी पल्लव चोल कह रही हूँ, पहलव, शक, कुषाण, इंडो ग्रीक ये आ गए। यहाँ पे मगध में दो नई डायनेस्टी बने, शुंग वंश और कण्व वंश। यहाँ बन गया आपका सातवाहन, यहाँ पे था आपका सातवाहन, ठीक। यहाँ पे हुआ चोल, चेर और पांड्य, ठीक है। इस तरह के जो डायनेस्टी इनका इमरजेंस हो रहा है। तो इन सब लोगों ने भी आपके जो देखा कि भाई अच्छा बौद्ध धर्म में इतना काम हो रहा है, तो इन लोगों ने भी कहीं ना कहीं क्या किया कि जो है उसमें निवेश करना शुरू किया, मंदिर जो आपके स्तूप थे उनको और ज़्यादा फ्लरिश करना शुरू किया। जैसे हम मंदिर में हमने देखा शिखर होता है, विमान होता है, आमलक होता है, स्तूपिका होता है, वैसे ही किसी भी स्तूप में हम कैसे पता करेंगे कि ये ही स्तूप है, या कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सिमिलैरिटी भी तो होनी चाहिए, तभी तो कुछ ना कुछ तो एक आपको खाका बनाना होगा कि जब आप स्तूप बना रहे तो आप क्या बनाएंगे। तो किसी भी स्तूप स्तूप में कुछ चीज़ें होती हैं जो बेसिक होती हैं कि ये वो हर स्तूप में रहेगा, तो वो उसको हम कहते हैं स्तूप के अंग, स्तूप के अंग, राइट। तो स्तूप के अंग क्या क्या होंगे? पहले जहाँ से आप स्तूप के लिए एंटर करेंगे, जहाँ से आप घुसते हैं, दरवाजा जो होता है उसको हम कहते हैं तोरण द्वार, तोरण द्वार जहाँ से एंट्री करते हैं, राइट। फिर स्तूप जिस प्लेटफॉर्म पे बना होता है, देखिए ये हो गया आपका प्लेटफॉर्म, हाँ, फिर प्लेटफॉर्म हो गया, ये देखिए ये है आपका तोरण द्वार, ये है आपका तोरण द्वार, ठीक, इसके बाद ये जो पवित्र स्थान होता है, पवित्र स्थान मतलब जहाँ पे वो जो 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 भी रखे होते हैं, रेमिनेंट्स वगैरह रखे होते हैं, ये इसको हम कहते हैं हर्मिका, हर्मिका, हर्मिका। फिर देखिए ये यहाँ से चारों तरफ जो है घूमने का, यहाँ से आप अंदर जाएंगे तो चारों तरफ घूमने की जगह होती है, इसको हम कहते हैं प्रदक्षिणापथ। जैसे हिंदुओं में होता है ना घूमने के लिए परिक्रमा, इनका होता है प्रदक्षिणापथ, प्रदक्षिणापथ। ठीक है, ये देखिए ये है आपका चबूतरा, देखिए पास से ये चबूतरा है जिसको हम मेधी भी कहते हैं। जहाँ पे स्तूप आपका बना है इसको कहते हैं मेधी, मेधी या चबूतरा। ये जो आधा गोला संरचना इसको कहते हैं अंड। आप जरा एक एक का मतलब देखते हैं। जैसे हिंदू धर्म में कहते हैं क्षिति जल पावक गगन समीरा, क्षिति क्षिति जल पावक गगन और समीर, इन पच पंच तत्वों से मिलके हमारा शरीर बना होता है। बस वही चीजें जो है कहीं ना कहीं स्तूप कल्चर में भी समझाई जाती हैं, बताई जाती हैं। जैसे इसमें जब हम अंड की बात करें, देखिए ये अंड बना है, ये ये अर्धवृत्ताकार जो संरचना है ये जो है आपका जल का जो है प्रतिनिधित्व कर रही है। अच्छा, एक चीज छूट गई, छत्रावली बनी होती है, देखिए एक दो तीन, जिसमें बुद्धम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि और धम्मम शरणम गच्छामि ये बताया जा रहा है। ठीक, तो ये हो गया आपका जो अंड है वो पृथ्वी को बता रहा है, सॉरी जल को बता रहा है। ये जो मेधी है ये पृथ्वी को बता रही है। ये जो छतरावलियां हैं वो आकाश को बता रही हैं। ऐसे एक एक चीज जो है अलग अलग जो पांच चीजें हैं उनको ये रिफ्लेक्ट करता है। जब हम तोरण द्वार की बात करते हैं तो पूरे बुद्धिज्म में या स्तूप में कहा जाता है कि चार तोरण द्वार होने चाहिए, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण। यहाँ से दो बातें बताई जाती हैं। जब चारों तरफ तोरण द्वार होगा तो इसका मतलब बुद्ध धर्म सबके लिए खुला है। आप ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र कहीं से भी आए, आपके लिए कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसको बौद्ध धर्म अपनाएगा नहीं, ठीक है। और इसके अलावा चार तोरण द्वार ये भी दिखाते हैं कि चारों दिशाओं में जो बुद्ध की कृपा है या बुद्ध की अनुकंपा है वो फैल रही है। तो दोनों बातें समझा रहे हैं। इसके अलावा जो चार द्वार हैं, एक जो रिलीजियस चीज़ बताते हैं वो ये कि जो पूर्व का द्वार है वो बुद्ध के जन्म का प्रतीक है। वहीं जो अगर दक्षिण के द्वार का बताएं तो बुद्ध के ज्ञानोदय, मतलब जब बुद्ध को ज्ञान मिल गया था तब। जो पश्चिम का दरवाजा होता है वो बताता है बुद्ध का प्रथम उपदेश जो उन्होंने दिया था, ठीक है, प्रथम उपदेश। और उत्तर का जो दरवा, दरवाजा होता है वो बताता है उनके निर्माण को, यानी महापरिनिर्वाण को, जब उन्होंने जो है पृथ्वी को त्याग दिया था, राइट। तो ये जो है बेसिक कॉन्सेप्ट होता है स्तूप का। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? यस नो? अब देखिए ये जो तीन स्तूप है जहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं।
देखिए ये सामने आपके तीन स्तूपों का स्ट्रक्चर दिया है। जो ये वाला स्तूप है ये सांची का स्तूप है, ये भरहुत का है और ये अमरावती का है। मैंने फोटोज इसलिए लगाए ताकि आपको ज़्यादा रटना ना पड़े, आप समझ पाएँ कि क्या क्या चीज़ें हैं। वैसे तो बेसिक चीज़ें वही होगी, अंड होगा, तोरण द्वार होगा, परिक्रमा पथ होगा, वेदिका होगा, यही सारा कुछ होगा। लेकिन अगर हम फिगर के थ्रू देखें तो देखिए इन सब में अंतर क्या है। जब हम सांची का स्तूप देखते हैं तो यहाँ पे चारों तोरण द्वार, अंड सब कुछ मिल रहा है, इसीलिए जो सांची का स्तूप है इसको हम महास्तूप कहते हैं, महास्तूप, या इसी को लोग हाई रिलीफ चित्रण भी कहते हैं। ठीक, अब वहीं भरहुत के स्तूप की बात करें तो जो भरहुत का स्तूप है वो अब मूल स्थान पर उपलब्ध नहीं है। ठीक है, पहले इसमें भी चार तोरण द्वार थे लेकिन अब एक ही मिला है, ये जो है ढह चुका है। फिर अगर हम अमरावती की बात करें तो ये साउथ इंडिया में है। अब एक एक चीज़ देखिए, जब सांची के स्तूप की बात करते हैं तो अंड पे किसी भी तरीके की शिल्पकारी नहीं है। जब भरहुत की बात करते हैं तो अंड मिला ही नहीं है। वहीं अमरावती की बात करते हैं तो अंड में भी देखिए शिल्पा शिल्पकारी की गई है, यहाँ अंड को भी तराशा गया है अगर आप देख पा रहे हो तो। फिर यहाँ पे देखें तो चार तोरण द्वार मिले हैं, चार तोरण द्वार, चार यहाँ पे थे, चार पर मिला है एक, बाकी सब ध्वस्त हो गया है। लेकिन जब हम अमरावती की बात करते हैं तो यहाँ पे तोरण द्वार नहीं मिले हैं, तोरण द्वार की जगह पे यहाँ पे आयक स्तंभ मिले हैं, आयक स्तंभ बने हैं। ये देखिए छोटे छोटे पिलर्स बने हैं, ये इनको कहते हैं आयक स्तंभ। यहाँ पे जो है इसके साथ साथ तीन छत्रावलियां हैं, तीन, ये देखिए तीन छत्रावली, यहाँ पे जो है आपकी अगेन तीन है, पर यहाँ पे सिर्फ दो छत्रावली है। यहाँ पे जो सांची स्तूप की बात करें वहाँ बुद्ध के जातक कथाएं, बुद्ध को प्रोमिनेंस दिया गया है, भरहुत में भी बुद्ध को प्रोमिनेंस दिया गया है। लेकिन जब अमरावती की बात करते हैं तो वहाँ पे बुद्ध के साथ साथ जो लोक जीवन है उनको भी कहीं ना कहीं स्थान दिया है। ठीक, इसके अलावा देखिए प्रदक्षिणा पथ यहाँ पे भी है, सांची में भी, भरहुत में, लेकिन अमरावती में आपको प्रदक्षिणा पथ बहुत छोटा मिलेगा, बहुत सकरा मिलेगा। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है आपका स्तूप आर्किटेक्चर के बारे में। क्या आप रिवाइज कर पा रहे हैं, आप समझ पा रहे हैं? यस और नो? ठीक है, अब आते हैं अगला जो टॉपिक है जो हमने क्लास में डिटेल में देखा था वो था rock cut architecture. Rock cut, rock मतलब एक पत्थर को, पत्थर मतलब रॉक को, चट्टान को जहाँ पे काटा गया है। यानी जब रॉक कट आर्किटेक्चर की बात करते हैं तो कोई एक ऐसा रॉक लेते होंगे जो बड़ा होता होगा, यानी पहाड़ की चट्टान कह लीजिए या बड़ी चट्टान, उसको तो काटते रहते होंगे, तराशते रहते होंगे, तराशता रहते होंगे और उसके बाद क्या कर देंगे, जो कट जाएगा तो वो एक संरचना बन जाएगी।
तो ये जो दिमाग में लोगों की कहाँ से आया, तो कहा जाता है कि प्रकृति में पहले से जब हम पाषाण काल की बात करते हैं तो पाषाण काल से ही हमने देखा था कि गुफाएं थी, राइट। जैसे भीम बेटका, जोगी मारा, सरगुजा, ठीक है। तो इस तरह की जो गुफाएं थी वहाँ पे जो पाषाणकालीन लोग हैं वो शिकार के लिए छुप जाया करते थे, पेंटिंग बनाया करते थे, राइट। तो वहीं से इंस्पायर होके, वहीं से देख के लोगों ने ये सोचा कि जिन लोगों को भी ध्यान करना है, आ, मतलब ध्यान पूजन वगैरह करना है, ध्यान आध्यात्म करना है, वो लोग सोसाइटी में रह के तो वो कर नहीं सकते, उनको आउटसाइड जो आउटस्कर्ट्स है वहाँ पे जाना होगा। ऐसे में पहाड़ों को काट काट कर राजाओं ने इन लोगों के लिए गुफाएं बनवाई, राइट। मतलब जिसको कहते हैं शैलकृत आर जो है स्थापत्य, जिसके बारे में हम अभी पढ़ने वाले हैं। जब इन शैलकृत की बात करें तो क्योंकि यहाँ पे जो प्रोमिनेंट चीज़ थी वो था धर्म, धर्म, इसीलिए जो शैलकृत आर्किटेक्चर बना वो तीन तरह का बना, एक हिंदू, एक जैन और एक बौद्ध। हिंदू मतलब जो हिंदुओं के लिए डोमिनेटेड, जैन मतलब जहाँ पे जैन धर्म के लिए बनाया गया, और आपका बौद्ध। इसके अलावा भी कुछ गुफाएं बनी हैं जिनको आजीवक संप्रदाय के लिए भी बनवाया गया है। एक एक करके जरा देखते हैं क्या है। जैसे देखिए, सबसे पहले बात करें हम बौद्ध की, बौद्ध की तो बौद्ध में जब ये काट काट के बनाया गया, शैलकृत आर्किटेक्चर बनाया गया, तो दो चीजें बनी, एक को कहा गया चैत्य, एक को कहा गया चैत्य, यहाँ पे दिख रहा है या नहीं, चैत्य, और एक को कहा गया विहार, विहार, चैत्य और विहार। तो चैत्य विहार क्या होता है? चैत्य मतलब वो जगह, वो जगह जहाँ पे बुद्ध की पूजा होगी, और विहार मतलब वो जगह, वो जगह जहाँ पे जो पूजा करने वाले यानी उपासक लोग रहेंगे। तो जो बौद्ध की पूजा करते थे उनको हम बौद्ध भिक्षु कहते हैं, बौद्ध भिक्षु लोग रहते थे। तो चैत्य और विहार, यहाँ पे दो बातें सामने आई, चैत्य जहाँ पे पूजा होगी और विहार मतलब जहाँ वो लोग रहेंगे। तो चैत्य में पूजा किसकी होगी? बुद्ध की होगी। अब बुद्ध की पूजा हम किसके थ्रू करते थे? तो स्तूप के थ्रू। तो देखिए ये जो सामने आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये चैत्य है, चैत्य है। यहाँ पे पहले तो स्तूप बनाया गया, ये स्तूप है, ठीक है, ये सारा वही हर्मिका और ये सारा कुछ, ये इसको कहते हैं पिलर्ड हॉल, यानी स्तंभ ही स्तंभ होंगे, और इन्हीं स्तंभों के पास बैठ के जो बौद्ध भिक्षु हैं वो सब पूजा करते थे। इसी स्तंभ से मतलब इसी जगह से लगा हुआ एक स्ट्रक्चर होता था जहाँ पे बहुत सारे कमरे बनाए गए थे और इन कमरों में लोग रहा करते थे, इसको हम कहते थे विहार। फिर एक एंट्रेंस द्वार होता था जहाँ से ये लोग अंदर जाएंगे, इसको कहते थे कीर्तिमुख, कीर्तिमुख, यानी इस कीर्तिमुख से आप एंटर करेंगे, इधर हो जाएगा चैत्य जहाँ पूजा करिए, इधर हो जाएगा विहार जहाँ पे जो बौद्ध भिक्षु हैं वो रहते हैं। इसको कहते हैं चैत्य विहार, यानी बौद्ध के लिए जो गुफाएं बनाई गई उनको चैत्य विहार कहा गया। इसके बाद देखिए अगर हिंदू गुफाओं की बात करें या हिंदू आर्किटेक्चर की बात करें या हिंदू रॉकट साहित्य की बात करें, तो हिंदू तो कुल मिला के क्या करेंगे, जो धार्मिक प्रतीक है यानी आस्था वाली चीज़ें उन्हीं को काट काट के मंदिर बनाएंगे। तो मंदिर ज़्यादातर जो हिंदू शैलकृत आर्किटेक्चर है वहाँ पे हमने मंदिर देखे हैं, मंदिर मतलब हाथी और कह लीजिए पहाड़ और ये सारी कुछ बनाए गए। जैसे आप सामने देखो, ये आपका हिंदू का आर्किटेक्चर है, ये एलोरा में बना हुआ कैलाशनाथ का मंदिर है, ठीक है। देखिए ये कैलाशनाथ का मंदिर का स्ट्रक्चर है, जिसको कहा जाता है एक पत्थर को लेके गए, लेते गए और काटते चले गए, काटते चले गए, काटते चले गए और जो है इस तरह से मंदिर बन गया। तो यहाँ अगर आप पास से देख पाएँ तो देखिए यहाँ पे सारी जो स्ट्रक्चर्स हैं, पिलर्स हैं, सारा कुछ आपका शिखर, ये सारा का सारा जो भी बना है वो हिंदू गॉड जो गॉडेसेस हैं या जो देवता लोग हैं उन्हीं को ध्यान में रखते हुए बनाए गए स्ट्रक्चर हैं। पर इनको क्या किया गया, शेल को काट के। इसका और एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहें तो जो पल्लवों ने रथ मंदिर बनाए हैं, रथ मंदिर में क्या बनाया है, युधिष्ठिर का रथ, ठीक है, द्रौपदी का रथ। तो यहाँ पे जो रथ वगैरह बने वो भी कहीं ना कहीं धार्मिक चीज़ों को ही सिम्बलाइज करते हैं, तो वो भी क्या हो जाएगा, रॉक कट आर्किटेक्चर, यानी रॉक यानी पत्थर को काट काट कर बनाया हुआ स्ट्रक्चर। मंदिर में क्या करते हैं, पत्थर को जोड़ते हैं, एक पे एक पत्थर रखे, चूना सुर्खी से जोड़े। लेकिन जब वही हम आ, मतलब रॉक कट की बात करते हैं तो रॉक को क्या कर रहे हैं, कट कर रहे हैं, ठीक, जोड़ नहीं रहे हैं। अब देखिए इसके बाद आता है जैन। तो जो जैन गुफाओं की यदि हम बात करते हैं तो जैन गुफाओं में जो जितने भी जैन तीर्थंकर थे, जैन तीर्थंकरों को उकेरा गया। जैसे सित्तनवासल की गुफा, एलोरा की गुफा, अजंता की गुफा। तो अजंता एलोरा में बेसिकली जो है कौन लोग थे, अजंता एलोरा की बात करें तो वहाँ पे आपको बुद्ध, जैन और जो है जितने भी लोग हैं वो सारे यहाँ पे मिलेंगे, वो उस तरह की जो है गुफाएं यहाँ पे देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये तो था आपका जैन गुफा। अब ये जो है कुछ जैन गुफा के कुछ कुछ एग्जाम्पल्स हैं। जैसे ये वाला आप देखिए सामने में, ये आपका उदयगिरी की और खंडगिरी की गुफाएं हैं। ये सामने अजंता का गुफा है, ठीक। ये देखो ये कैलाशनाथ का मंदिर जिसको आइसक्रीम की तरह कट करके निकाला गया है, ठीक। इसके बाद हम आते हैं इंडो इस्लामिक पे। अब इंडो इस्लामिक की बात करें, ठीक है, तो इंडो इस्लामिक की बात हम करें, इस इतना आप पहले रिवाइज कर लीजिए, इसके बाद हम अपनी बात शुरू करेंगे इंडो इस्लामिक के साथ, ठीक है। Thank you so much all of you for joining. यहाँ तक अगर आपके कोई डाउट्स वगैरह हैं तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा। Thank you so much.